नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करने वाले हैं ओबेसिटी के प्रॉब्लम के बारे में। तो अभी जो हमारी मॉडर्न लाइफस्टाइल है उसके अकॉर्डिंग टू ओबेसिटी वो काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम होता जा रहा है। जैसे कि एक प्रिंट के आर्टिकल के अकॉर्डिंग टू हम देखें तो हर 16 में से एक महिला के अंदर ओबेसिटी जो है वो देखने को मिल रही है और हर 25 में से एक पुरुष के अंदर ओबेसिटी जो है वो देखने को मिल रही है हमें। तो ये काफ़ी मेजर प्रॉब्लम होता जा रहा है और, अ, लोगों के अंदर वेट गेन के प्रॉब्लम्स देखने को मिल रहे हैं। तो ये वेट लॉस कैसे हम कर सकते हैं, अ, वजन कम करने के लिए हम क्या अलग-अलग उपाय कर सकते हैं, कौन सी दवाइयाँ उपयोगी है और किस तरह से हम ये ओबेसिटी के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, तो उसके बारे में हम डिटेल में सीखेंगे आज के लेक्चर में और जानेंगे कि ओबेसिटी क्या है। सबसे पहले वो सीखेंगे, उसके सिम्टम्स क्या होते हैं, कॉजेज मतलब कि कौन से रीजन से यह प्रॉब्लम हो सकती है, डायग्नोसिस कैसे हो सकता है, ट्रीटमेंट और कौन से अलग-अलग मेडिसिन के ऑप्शन अवेलेबल है, वो हम जानेंगे आज के VIDEO LECTURE के अंदर। तो ऐसे समझो कि आपको सीखना है डिटेल में बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं ओबेसिटी के बारे में। तो ओबेसिटी को सिंपली हम मोटापा भी कहते हैं और ये एक ऐसा कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है कि जिसके अंदर आपके शरीर के अंदर बॉडी फैट जो है वो काफ़ी ज़्यादा होता है और उसको अच्छे से कैलकुलेट करें तो जो आपका बॉडी मास इंडेक्स होता है बीएमआई, वो नॉर्मल के कंपेयर में जो है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे आप एक टेबल देख सकते हैं और वो टेबल में, अ, बीएमआई के डेटास दिए हुए हैं। तो जो नॉर्मल बीएमआई जो कहा जाता है खासकर वो रहता है 18.5 से लेकर 25 के बीच में। ओवरवेट आता है 25 से 30 के बीच में और फिर भी आप आपका वेट जो है वो कंट्रोल नहीं करते तो धीरे-धीरे वेट बढ़ता जाता है और आपका, अ, बीएमआई जो है वो बॉडी मास इंडेक्स वो 30 से ऊपर जाता है, 30 के ऊपर जाने लगता है और आप जो है वो ओबेसिटी के अलग-अलग ग्रेड के अंदर आते हैं, जैसे कि obesity class 1, class 2 and class 3। तो अब आपके माइंड में एक सवाल होगा कि बीएमआई कैसे निकालते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको आपका जो वेट करना है और वो होना चाहिए किलोग्राम के अंदर। कि मान लो आपका वजन है, अ, 70 केजी जितना है, फिर आपकी हाइट को आपको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है और सेंटीमीटर में से मीटर में। जैसे कि मान लो कि आपकी हाइट है 1.57 मीटर है, तो उसका जो है वो स्क्वायर करना है और जो आंसर आता है वो आपका रहेगा बॉडी मास इंडेक्स। तो ये एक बेसिक है कि अगर आपका बीएमआई 30 से ऊपर जा रहा है तो आप जो है वो ओबेसिटी के अंदर आ सकते हैं।
तब उसके सिम्टम्स देखिए कि अगर कोई पर्सन ओबेस है तो क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहला जो सिम्टम है वो है सांस फूलना। जो पर्सन होते हैं उसकी सांस फूलती है, ब्रेथलेसनेस जैसे सिम्टम्स देखने को मिलता है। सेकंड हम देखें तो पसीना आना, ज़्यादा पसीना आना नॉर्मल के कंपेयर में। तीसरा सिम्टम वो बनता है स्नोरिंग, मतलब कि खराटे लेना। रात को आप जब सोते हैं तो काफ़ी ज़्यादा जो है वो पेशेंट जो है वो खराटे लेता है। फिर जो फिजिकल एक्टिविटीज़ जो करते हैं हम रूटीन में, तो उस दौरान जो है काफ़ी डिफ़िकल्टी फील करते हैं, मतलब कि फिजिकल एक्टिविटी करने में जो है वो दिक्कत होना। फिर आप काफ़ी ज़्यादा थक जाते हैं कि अक्सर बहुत थकान का आपको महसूस होती है। थोड़ा बहुत भी कुछ काम किया या फिर थोड़ा सा वॉकिंग किया तो भी आप जो है वो थक जाते हैं। फिर एक सिम्टम डेवलप होता है यहाँ पे कि जॉइंट एंड बैक पेन जो है वो आपका बढ़ने लगता है, कि जैसे आप यहाँ पे आप देख सकते हैं एक डायग्राम के अकॉर्डिंग टू, तो ये जो पर्सन है वो नॉर्मल है कि जिसका बीएमआई जो है वो नॉर्मल की रेंज में, जैसे जैसे उसका बीएमआई बढ़ता जाता है तो अलग-अलग जॉइंट का जो पोर्शन है, बैक का जो पोर्शन है, वहाँ पे जो है वो आपको पेन जो है वो होने लगता है, मतलब कि जोड़ों और पीठ में दर्द धीरे-धीरे बढ़ने लगता है जैसे जैसे आपका वेट जो है वो बढ़ने लगता है। तो ओबेसिटी का जो प्रॉब्लम है वो मेन प्रॉब्लम ही है वेट गेन का, काफ़ी ज़्यादा वजन आपका बढ़ रहा है। फिर आप ये प्रॉब्लम्स के कारण कई बार आइसोलेटेड फील करते हैं। आइसोलेटेड का मतलब होता है कि कभी-कभी काफ़ी अकेला जो है वो महसूस करना, अपने आप को काफ़ी आप आइसोलेटेड रखना पसंद करते हैं। फिर तो अब उसके कुछ रीज़न समझते हैं कि कौन से रीज़न से ये प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो सबसे पहला रीज़न है कि खान पान की बुरी आदतें। जैसे कि आप आप देख सकते हैं कि जो पर्सन है वो कम्प्लीटली अनहेल्दी डाइट ले रहा है, जैसे कि अनहेल्दी ड्रिंक्स ले रहा है अलग-अलग, और जंक फूड काफ़ी कंज्यूम कर रहा है, फिर स्वीट भी काफ़ी वो ले रहा है, और सेडेंटरी लाइफस्टाइल है उसकी कि रेस्ट करता है घर पे और इस तरह से डाइट ले रहा है। तो ऐसे में क्या होता है, उनका वजन जो है वो बढ़ने लगता है। आप फिजिकली फिट नहीं रहते, कोई फिजिकल एक्टिविटी आप नहीं करते, ना ही कुछ एक्सरसाइज करते, ना ही वॉकिंग करते बहुत ज़्यादा, और इस टाइप का सामने आप डाइट लेते। तो इसको एक लाइफस्टाइल प्रॉब्लम भी कहा जाता है कि लाइफस्टाइल प्रॉब्लम के कारण भी ये ओबेसिटी का शिकार आप हो सकते हैं। फिर स्ट्रेस, कि अगर आपकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा जो है वो स्ट्रेस है, कि आप ऐसे स्ट्रेसफुल माहौल में रह रहे हैं, तो भी आ, कुछ रीज़न से आपका वेट गेन जो है वो हो सकता है। फिर थर्ड रीज़न हम देखें तो पुअर स्लीप, आपकी कोई जो नींद जो है वो पूरी नहीं होती, कि यहाँ पे आप देखो कि रात को 2:30 के आसपास हुए फिर भी पर्सन को जो है वो नींद नहीं आ रही, तो ये भी एक फैक्टर अफेक्ट करता है इसके लिए। फिर दूसरा एक रीज़न हम देखें तो वो है हार्मोनल इम्बैलेंस। ये एक बड़ा रीज़न है ओबेसिटी के लिए कि जैसे मान लो कि आपके शरीर के अंदर प्रॉब्लम हुआ है थायराइड रिलेटेड, तो थायराइड के प्रॉब्लम के कारण भी जो है वो आपका वेट गेन हो सकता है और इसके कारण आप ओबेसिटी के अंदर आ सकते हैं। फिर एंड्रोजन जो हार्मोन है उसका इम्बैलेंस हो सकता है, विटामिन डी की डेफिशिएंसी हो, इंसुलिन रेजिस्टेंस या फिर मेटाबॉलिक जो डिसऑर्डर्स होते हैं या फिर एस्ट्रोजन की मात्रा आपके शरीर के अंदर बढ़ने लगती है तो भी वेट गेन जो है वो हो सकता है। तो ये फैक्टर ये है कि जो हार्मोनल असंतुलन हम कहते हैं, हार्मोनल इम्बैलेंस जो कहते हैं, उसके कारण भी वेट गेन हो सकता है। फिर कुछ लोगों के अंदर जीनेटिक्स एक रहता है, जैसे कि जिसको हम आनुवंशिकता कहते हैं, तो जीनेटिक भी एक फैक्टर अफेक्ट करता है स्पेशली ओबेसिटी के लिए। फिर जो थायराइड के प्रॉब्लम में हमने बात की कि जिसमें जो हाइपोथायरॉयडिज्म का जो प्रॉब्लम है, हाइपोथायरॉयडिज्म कि जिसमें यहाँ पे आप एक सिम्टम देख रहे हैं लिखा हुआ है कि वेट गेन होना, कि चाहे मेल है या फीमेल है, दोनों के अंदर मान लो कि हाइपोथायरॉयडिज्म है, मतलब कि कभी थायराइड ग्लैंड है वो आ, सही मात्रा में थायराइड हार्मोन्स को रिलीज नहीं कर रही है, तो भी ये वेट गेन के प्रॉब्लम्स जो वो देखने को मिलते हैं। कुछ दवाइयों के साइड इफेक्ट के कारण भी वेट गेन होता है कि जैसे कि कुछ दवाइयाँ हम देखें तो इंसुलिन के कारण जो है वो वेट गेन हो सकता है। एंटीसाइकोटिक्स जो दवाई आती है कि जो खासकर एंजाइटी डिसऑर्डर्स वगैरह है, डिप्रेशन वगैरह को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है, कुछ स्लीपिंग पिल्स वगैरह भी आती है, तो उनके कारण भी आपका वेट गेन होता है और वेट गेन के कारण आगे जाके ओबेसिटी का प्रॉब्लम होता है। एंटी डिप्रेसेंट्स दवाइयाँ है, एपिलेप्सी की जो मिर्गी के दौरे में यूज़ होने वाली दवाइयाँ है और जो स्टेरॉइड हार्मोन्स वाली दवाइयाँ हैं, ये सभी एक मेजर रीज़न बनते हैं वेट गेन के लिए। तो कई बार आपने देखा होगा कि मान लो कि इन पांच में से कोई भी दवाइयों का आपका हिस्ट्री रही है कि इनमें से कोई भी एक क्लास के मेडिकेशन आपने पास्ट में ली है, तो अभी आपका वेट गेन के प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिलता होगा। तब उसकी रिस्क क्या है, कौन से रिस्क है ओबेसिटी के कारण, तो आगे जाके ब्लड प्रेशर जो है वो आपका बढ़ सकता है, हाई बीपी के पेशेंट जो है वो आप बन सकते हैं, गाउट का प्रॉब्लम हो सकता है, स्पेशली इनफर्टिलिटी का इश्यू हो सकता है, sleep apnoea, quality of life आपकी कम हो सकती है, आर्थराइटिस हो सकता है आगे जाके, गैलस्टोन डेवलप हो सकता है, coronary heart disease, cancer, diabetes, high BP, ये सब कॉम्प्लिकेशंस और रिस्क रहता है अगर आप ओबेस है तो। तो अब जानते हैं उसके डायग्नोसिस के बारे में कि कैसे हम उसका रीज़न पता लगा सकते हैं। तो सबसे पहले जो रीज़न पता लगाना है तो आपको आपका बीएमआई निकालना है। तो जैसे मैंने आपको आगे भी समझा कि आपका जो वेट है वो किलोग्राम के अंदर और आपकी जो हाइट है वो आप मीटर में लीजिए और हाइट का स्क्वायर निकालिए और इस तरह से ये फॉर्मूला के अकॉर्डिंग टू आप जो आपका बीएमआई निकाले, अगर वो बीएमआई काफ़ी ज़्यादा है तो एक डायग्नोस हो जाएगा कि आप ओबेसिटी के कौन से क्लास में हैं। फिर ब्लड टेस्ट करा लेना जरूरी है कि जिससे कुछ रीज़न पता चलेंगे, तो सीबीसी ब्लड टेस्ट वगैरह कराना जरूरी है। फिर हार्मोनल टेस्ट यहाँ पे ज़रूर से करवाए कि जिससे आइडिया आएगा कि कौन से हार्मोन के इम्बैलेंस के कारण आपका वेट गेन हो रहा है।
तो ये काफ़ी ज़रूरी है। अब आते हैं ट्रीटमेंट के ऑप्शन के ऊपर कि कौन से अलग अलग ट्रीटमेंट के ऑप्शन अवेलेबल है ओबेसिटी के लिए। तो सबसे पहले तो डाइट चेंज, कि मान लो कि आपकी लाइफस्टाइल इस तरह से कि आप काफ़ी ज़्यादा जंक फ़ूड लेते हैं, फास्ट फ़ूड वगैरह लेते हैं, अनहेल्दी ड्रिंक्स वगैरह लेते हैं, तो उसके कारण वेट गेन हो सकता है। तो आपको डाइट जो है वो सबसे पहले चेंज करनी है, डाइट मॉडिफिकेशन करना है। तो अच्छे से आप डाइटिशियंस को भी कंसल्ट कर सकते हैं कि जो आपको एक प्रॉपर हेल्दी डाइट बताएंगे कि जैसे कि जो फाइबर्स ज़्यादा हो उस तरह का आपको डाइट लेना चाहिए, शुगर कम कर देनी चाहिए आपको डाइट में से। फिर एक्सरसाइज जो है वो रेगुलर करनी चाहिए, मिनिमम एक घंटा आपको किसी भी तरह की एक्सरसाइज करनी चाहिए, चाहे आप वॉकिंग करते हैं, साइकिलिंग वगैरह करते हैं, रनिंग वगैरह करते हैं थोड़ा बहुत, तो एक एक्सरसाइज ज़रूर से करनी चाहिए। तीसरा यहाँ पे ऑप्शन है कि स्ट्रेस कम करने के लिए योगा एंड मेडिटेशन करना जरूरी है। कई बार आपके लाइफ में स्ट्रेस होता है और स्ट्रेस के कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो योगा एंड मेडिटेशन क्या करेगा कि आपका एक स्ट्रेस लेवल जो है वो कम करेगा और उसके कारण जो है वो आप जो है काफ़ी अच्छा फील करेंगे। लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करना काफ़ी ज़रूरी है कि अगर आपकी लाइफस्टाइल सीडेंटरी टाइप की है तो वो आपको चेंज करनी चाहिए, प्रॉपर एक हेल्दी डाइट लेना चाहिए, एक्सरसाइज करनी चाहिए, योगा इंक्लूड करें। तो इस तरह से लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से भी काफ़ी हद तक आपको फ़ायदा होगा ओबेसिटी के अंदर और वजन कम करने में। फिर पांचवा ऑप्शन है यहाँ पे हमारे पास ट्रीटमेंट के, वो है मेडिसिन्स के। तो अब आते हैं मेडिसिन्स में। तो मेडिसिन में सबसे पहला हर्बल मेडिसिन के ऑप्शन में आते हैं कि जो है आयुर्स्लिम कैप्सूल्स। तो आयुर्स्लिम कैप्सूल के जो मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो हिमालय ड्रग कंपनी जो उसके मैन्युफैक्चर है, और इसका डोज की हम बात करें तो दो कैप्सूल आप जो ले सकते हैं। ये दो कैप्सूल सुबह लेनी होती है, दो कैप्सूल जो पेशेंट शाम को या फिर रात को ले सकता है। और ध्यान ये रखना है कि जो डोज लेते हो उनके बीच में एटलीस्ट आठ से दस घंटे का टाइम इंटरवल होना जरूरी है। अगर ये सूट नहीं होती तो दूसरा ऑप्शन बनता है हिमालय का वृक्षमाला करके, कि जिसका भी डोज सेम है कि दो टैबलेट जो आप सुबह लेते हैं, दो टैबलेट जो है वो शाम को लेते हैं, मतलब कि दिन में दो बार जो है वो दो टैबलेट्स लेनी होती हैं। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे हम देखें तो पतंजलि का दिव्य वेट गो करके जो प्रोडक्ट आती है, तो वो भी सेम डोज से आप ले सकते हैं कि दो टैबलेट दिन में दो बार जो है वो लेनी होती है, कि सुबह और शाम या फिर सुबह या फिर रात को आप ये टैबलेट्स ले सकते हैं। फिर चरक में भी उसका सॉल्यूशन दिया है ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कि चरक के ओबेनिल टैबलेट्स आती है कि जो एक या दो टैबलेट दिन में दो बार आप ले सकते हैं। पांचवा ऑप्शन देखिए तो चरक का ओबेनिल न्यूट्रा करके जो प्रोडक्ट है कि जो स्पेशली डाइटरी सप्लीमेंट्स है कि जो वेट लॉस करने में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं, वजन कम करने में ये दवा जो है वो आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। फिर छठा ऑप्शन यहाँ पे हम देखें तो झंडू का लीन एंड स्लिम करके जो कैप्सूल्स आती है कि स्पेशली आपको नेचुरली वेट कम करने में आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ाएगी और आपको वेट लॉस करने में ये मेडिकेशन काफ़ी मदद करती है।
नेक्स्ट है यूनानी मेडिसिन के अंदर ये ऑप्शन हम देखें तो हमदर्द का सफ़ूफ मोहाजिल करके एक प्रोडक्ट है कि जो आपको पाँच ग्राम जितना लेना होता है सुबह और रात को, और वो पानी के अंदर आपको लेना होता है कि मान लो कि आपने ग्लास के अंदर थोड़ा पानी लिया पचास या सौ एम एल जितना, या फिर एक आधे ग्लास जितना आपने पानी लिया और उसमें पाँच ग्राम ये मिक्स करना होता है और सुबह और रात को दो टाइम जो आपको वो लेना होता है। फिर एस बी एल के अंदर ऑप्शन है होम्योपैथिक मेडिसिन के अंदर कि एस बी एल के बी ट्रीम करके जो ड्रॉप्स आते हैं वो 10 से 15 जितने ड्रॉप्स आपको लेने होते हैं हाफ कप पानी के अंदर, और ये जो है वो प्रोसेस आपको दिन में चार बार करनी होती है। मान लो सुबह आप करते हो, दोपहर को, शाम को और रात को, इस तरह से दिन में चार बार ये ड्रॉप्स आप लीजिए। और आगे जो मैंने तरीके दिए गए कि जो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन है, योगा, एक्सरसाइज, वो भी साथ में आप इंक्लूड करिए तो काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छा रिजल्ट मिलता है। फिर नेक्स्ट एक ऑप्शन अवेलेबल है एलोपैथिक मेडिसिन के अंदर, तो वो है ऑर्लिस्टेट करके कैप्सूल्स, कि जो एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है कि जो आप आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट की एडवाइस को अकॉर्डिंग टू जो है वो ले सकते हैं। तो लिपोकट के दो वर्जन है, एक सिक्सटी एम जी का है कि जिसके अंदर सॉल्ट कंटेंट रहता है ऑर्लिस्टेट, और दूसरा है लिपोकट 120 की जिसके अंदर ऑर्लिस्टेट रहता है 120 मिलीग्राम जितना। तो ज़रूर से वीडियो को शेयर करें, अलग अलग व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर, यूट्यूब पे शेयर कर सकते हैं, इंस्टाग्राम वगैरह पे भी आप शेयर कर सकते हैं, और अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ भी ये वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। और वैल्यूएबल आपके कमेंट्स वगैरह करके आगे कौन से टॉपिक पे वीडियो बनाना है वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर सकते हैं। जिन लोगों को मेडिसिन कोर्स ज्वाइन करना है वो हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे, या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.